कि कि मेरे सबही साथियों को कि पिई टी की तेयारी करने वाले सबही सा वके मेरे नमशकार eight मैंने शर्मा आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल ऑपलाइन के मिस्ट्रीक लासिज बाई अनुसर Sexual साथियों जैसा कि सभी बच्चों की requirement है सभी मेरे मित्रों की requirement है कि सर यह chapter बहुत सरे chapter की demand है तो मैं साथियों मैं आपको बताऊं कि structure of item, chemical bonding, periodic table, यह जितने भी chapters हैं यह सभी chapters solid state है, यह सभी chapters एक ऐसे level पे हैं जहां आप पढ़ते भी हैं और अगर new freshers है तो फिर आप आसानी से पढ़ के आए होंगे और जो teachers हैं जो पढ़ाते हैं वो पढ़ रहे होंगे तो मैं आपको यह बता दूँ कि यह chapters थोड़ा सा आप अपने आप भी कर सकते हैं लेकिन मैं जो difficult topics हैं जैसे dyes हो गया मैंने दिया आपको spectroscopy हो गया मैंने आपको दिया इसी तरीके से heterocyclic compounds आपको दे रहा हूं तो जितने भी topics आपको provide कर रहा हूं यह सभी topics जो हैं बहु आपका support कर रहा हूं कि 100% तो आप जानते हैं कि ना आप है ना हम है कोई भी 100% नहीं है लेकिन मैं आपकी इस जो आपका यूद दिश्तर की तयारी में आपका support करने के लिए पूरी तरीके स्तयार हूं जितनी भी material मेरे पास में है जित जो भी material मैं provide करवा सकता हूं आपको वो material मैं आपको provide करवा रहा हूँ, तो सबसे पहले मैं heterocyclic compounds का introduction दे दूँगा आपको, कि ये heterocyclic compounds होते हैं, उसके बाद heterocyclic compounds की कुछ important reactions बता दूँगा, acidic basic increasing orders बता दूँगा, ये सभी proper तरीके से मैं दे दूँगा, और जितनी भी electrophilic reactions है, chemical reactions है, वो मैं आपको telegram बाले group पर डाल दूँगा, तो उनको देख लिजेगा, उनसे आप practice कर लिजेगा, जैसे फ्रीडल कार्फ reaction है, कोल बे reaction है, assery character है, और electrophilic substitution reactions है, तो इन सभी को मैं डाल दूँगा आपके telegram group पर, उनसे देख लिजेगा, बाकी आप जितना भी मैं आपको support कर सकता हूँ, कर रहा हूँ, तो साथियों, मैं आपके support में हूँ, आप मेरे support में रहिए, इस वीडियो को लगातार देखते रहिए, जितने ज़्यादा ज़्यादा मेरे channel को आप support करते रहेंगे, आपकी तयारी उतनी ही अच्छी होती चली जाएगी, क्योंकि मैं सिर्फ ये videos आपके अपने channel को promote करने के लिए नहीं बना रहा हूँ, मैं सिर्फ ये videos जो हैं, वो आपके promotion, यानि कि आपका PGT में selection के लिए बना रहा हूँ, मेरा कोई बहुत बड़ा motto नहीं है, आपने देखा होगा videos में बहुत बड़ा कोई जाधा में modifications नहीं करता हूँ, तो इसका मतलब सिर्फ ये है कि मेरा उद्दिस यही है कि आप तक मेरी ये जो जानकारी है वो पहां सके, और दोस्तों एक बात में आपको और बताता हूँ कि जितने भी मेरे साथ ही हैं वो practice जादस जादा करें, परड़े 50 questions, 100 questions की practice जादा जादा करें, क्योंकि exam में समय नहीं है, 20 जुलाई के बाद मैं आपको practice model papers कराऊँगा, तो ये heterocyclic compounds क्या होते हैं, इनकी videos के लिए लगातार आप इस पूरी वीडियो को देखते रहेगा, इसके बिलकुल मत किया किजिए क्योंकि कौन सा point, कौन सी चीज आपका selection करा दे, ये ना आपको पता है, ना मुझे पता है, तो मैं इस पूरी वीडियो में आपको बताता हूँ, introduce कराता हूँ, कि heterocyclic compounds क्या होते हैं, what are the heterocyclic compounds, and how can you prepare heterocyclic compounds, how can you write the IPC name of these heterocyclic compounds, ये सभी की जानकारी आपको देता हूँ, इस आज की वीडियो में, देखिए, क्या है heterocyclic compounds और उनका introduction, उनकी properties. दोस्तों, नमस्कार, जैसे कि heterocyclic compounds की study हम लोग करने जा रहे हैं, तो heterocyclic compounds क्या होते हैं, हम लोग topic हमारा आज का है, बहुत ही बढ़िया topic है, आपको ये topic exam में मदद करेगा, तो topic है हमारा heterocyclic compounds, ये heterocyclic compounds की demand भी बहुत थी, कि सर इसको बताईएगा, तो आज मैं इस वीडियो में पूरा आपको बताऊँगा, कि heterocyclic compounds का introduction क्या होता है, कितनी category के heterocyclic compounds होते हैं, तो आप ज़रा देखिएगा, heading हमारा है introduction of heterocyclic compounds, यानि heterocyclic compounds actual में होते क्या हैं, तो मैं आपको बहुत अच्छे धंग से बताने की कोशिस करूँगा, जितना easy method हो पाएगा, तो बताने की कोशिस करूँगा, तो heterocyclic compounds are relatively stable ring compounds, in which one or more of the ring atoms are of different elements, यानि carbon के अलाबा भी इसके अंदर दुसरा atom हो सकता है, hetero atom हो सकता है, यानि कि जैसे के nitrogen भी हो सकता है, oxygen भी हो सकता है, sulfur भी हो सकता है, aluminium, silicon, arsenic, ये सम्में से copper कोई भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ, कि mainly nitrogen, oxygen, sulfur ही होता है, मतलब जो phosphorus है, boron है, silicon है, aluminium है, ये occasionally तो हो सकते हैं, temporary तो हो सकते हैं, लेकिन आप इमान के चलें कि mainly आपको nitrogen, oxygen, sulfur, ये तीन compound आपको ऐसे मिलेंगे, जो बहुत ही ज़्यादा होते हैं, तो इसका मतलब heterocyclic compounds, वो organic compounds होंगे, जिनके ring में carbon के अलाबब भी एक hetero atom होना चाहिए, hetero का मतलब ही होता है different, हेट्रो का अगर आप meaning जानना चाहते हैं, तो इसका meaning में मैं आपको समझा देता हूँ, इसका meaning होता है different item होना, लेकिन अब मैं आपको बड़ा अच्छे ढ़ंग से बताता हूँ, heterocyclic compounds कितनी category में divide हो जाते हैं, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, हेट्रो साइक्लिक compound लिखा मैंने ज़रा ध्यां से देखें, आप हेट्रो साइक्लिक compound लिखा मैंने इनको तीन category में इन डिवाइड कर दिया, ज़रा ध्यां से देखेंगा मजा आने वाला है बिलकुल आपको ऐसा लगे का कितना easy method से समझ रहे हैं, हेट्रो साइक्लिक compound को तीन category मैंने डिवाइड कर दिया, नोस तो जानते होंगे N-O-S यह होगा नोस अब इसका मतलब है nitrogen containing वाले हेट्रो साइक्लिक, उख न्हाँत together अब nitrogen हट्रो साइक्लिक aura आप जिए कि passieren वाले में Beautiful इससे दो का दो निए लिएखना पर नाइवाएड शाझते लिए लोगे इंगा हां धिवाट आपका टिब्रभाथी रिय्र isso कि timeline हो गया इसके बाद कऊ आपका को प्राइडीं तो नाइटरोजन की कटागरी में आपको तीन मिल जाएगा अकजीजन की जो कटागरी उसमें आपको फिराण और पाईराण मिल जाएगा तो यहाँ पर हमें आपको फ्यूराण लिख देता हूँ याननिकी ये लिग गया आपका फिरॉन और दूसरा हो जाता है आपका पाइराय है तो ये दो हो गया और सल्फ़र की कटागरी में चले जाए ये थ्यॵाईवें ağaim पाइर송 के कहनळी कह marketing बडूर हो जाएगा कि इस तरीके से हम लोग ये compound हेट्रो एटम में पढ़ ली थे अब मैं आपको ये बता दूँ कि हेट्रो एटम में 5-membered ring भी होते हैं और 6-membered ring भी होते हैं तो हेट्रो साइक्लिक compound पहले तो आप ये लिख लीजे ही तो इसलिए हेट्रो साइकलिक compound को मैंने फिर 2-これは कर में डिवाइड कर दिया एक हो जाते हैं 5-membered 5-membered में 60-ंडिशन लगी है कि 5-membered जो होंगे वो single hetero item रखेंगे 6-membered single hetero item रखेंगे तो यहाँ पर 5-membered जो है दू कटागरी में हो जाएंगे एक तो 5-membered having single hetero item यहाँ पर आपका single hetero item हो जाएगा है ना और यहाँ पर 5-membered ring having single को डबल यहाँ कि 2 double double आपका hetero item हो जाएगा double hetero item हो जाएगा इसी तरीके 6-membered में भी दो ही यही कटागरी जाएंगे single hetero item और आपका double hetero item इस तरीके से दो कटागरी में आप डिवाइड कर लिजीगा अब सबसे important हो जाता है भाजियों कि इस कटागरी में आते कौन को से तो सबसे पहले में बात कर रहा हूं 5-membered rings containing single hetero item यहाँ पर मैं heading बना देता हूं 5-membered ring having hetero item यहाँ आप heading बना लेए छोटे-छोटे notes बनाईए बड़ा अच्छा लगेगा आपको पढ़ने में मजा आएगा तो 5-membered मैं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसमें nitrogen बाली में बात करता हूं कि सबसे पहले सबके एक अच्छा एक खट्टी में 5-membered पूरी बता देता हूं सबसे पहले आप क्या कर यह जो है पांच pentagon बना लिए देखिए मेरा तरीका देखे बाकी तो आप समझदार हैं यह मैंने 5 pentagon बना लिए इसे एक बना दिया दूसरा बना दिया तीसरा बना दिया सौथा बना दिया और यहां पर बना दे रहा हूं यह 5 pentagon मैंने बना दिया अब पांचों में क्या करता हूं देखिए सबसे पहले मैंने यहां double bond बना लाया यहां NH मेरे लिखने के तरीके को समझे यह मैंने बनाया पाइरॉल इसका नाम देहन से सुनिएगा पाइरॉल पहला बाला क्या है पाइरॉल ठीक है न यहीं पर मैंने nitrogen को हटाया और धीरे से यहां पर एक oxygen लगा दिया यह दो एलक्टोन उपर दो निचे इसका नाम हो जाता है furon तो यह हो गया आपका pyrrol पीड़ाई डव डवल आरो एल इपाइरॉल होगे important है यह पार उसके बाद यह हो जाता है आपका furan यह furan हो जाता है इसके बाद जाता है पहले nitrogen लगा और अ आप क्या काम करिए कि एक जिस पहले वाले के ही आप अंदर के बाउंड हटा दीजिए बाहर रहने दीजिए तो यह नाम हो जाता है आपका पायRO-Lidi- यह आपकोएजिए तो यह आपको तो यह मैने आपको फाइब मेंबरण की बतायां अब इसी तरीके से मैं आपको six member'd इंट्रोड्यूश से होते हैं देखे देखे द में यहां लिख देता हूं six member'd word cut में लिखता हूं जिसे टाइम खराब नौ six member'd ring होगा उख्या होगा वो देखे हैं जहां से देखते रहेगा सबसे पहले मैंने क्या कर्म किया एक मैंने हेग्जागन ऐसे बनाएं बीच में नैट्रूजन डाल दिया अल्टरनेट बॉन लगा दिया इसका नाम होता है पाइरी बोलो पाइरेडीन नाम देखिए गया इसी के अंदर का बॉन हटा दीजिए उस र आगे बढ़ेंगे इसमें एक ऑक्सियन ठोक दीजिए ना आक्सियन लगा दिए इस तरीके से यह अक्सियन लग गया इसका नाम जो तब पाइरेन पी वाई आरेन इसे गामा पाइरेन भी बोलते हैं और इसके बाद अगर यहां पर आक्सियन लगा लगा लिजिए मंदब आप थोड़ा दिमाग लगाए पहले नैट्रोजन लगाए फिर अप्सियन लगाए अप्सियन लगाए इसके बाद अगर अंदर के बॉण्ड हटा दो इसके अंदर के बॉण्ड हटा यहां बना देता हूं आप नाम में बोल दूंगा जगह साला की कम बच रही है तो यह हो गया आपका टेट्रा हाइड्रो पाइरन सब्सक्राइल अपका एक्ट्रा हाइड्रो पाइरन तो अब यह मैने आपको बता दिये जितनी भी 5 member ring थे और 6 member ring थे, अब 5 member ring containing 2 or more heteroatoms, जयनी कि अब हमारा heading क्या होगा? 5 member, 5, sorry, 5 member ring having 2 heteroatoms, 2 heteroatoms हो जिनके अंदर, 2 heteroatoms, अब भाहिया, इनकी भी, भाहि, यह नाम बहुत जरूरी है, इन नाम को आपको ज्यान रखना है बाकी चक्तर में नहीं फसना है तो अब मैं आपको चू की जगह बनानी थी इसलिए मैंने इसको अटा दिया अब मैं क्या करता हूँ सबसे पहले जो important है वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले काम यह करिए यहां पर नाइट्रोजन लगाले यहां लगा दिया नीचे यह भाज लागा लिए यह उसका नाम हो जाताए पायाई आर जड़ ओ ल इस तरीके से पर बढ़ा और यहां क्यों देता हूब पाकिर नोब अब इसका नाम होिए इमेayı नहीं किया है कि अब मैं मैं क्या कहता हूँ जैसे एक ऊपर खा инструмент हैת एक दोनों लगा देता हूं पहले यहां लगाया फिर फिर सेकंड नम्बर पर लगाया हमेशा इसके बाद आप दूनों जगह लगा देता हूं कि यहां लगा लेता हूं अब यहां पर यहां लगाना यहां लगा चैना लगाते बटाइआ जो आपका यहां बढ़ा है किसके बाद अगर आपका और पढ़ना और लगाईे एक आईसे लगाई एकाइसे यहां अक्सीजन लगा दीजिए ऐसे लगा दीजिए इसका ना ऑक्साजोल ओ एक्स ए ऑक्स ए ओ धान्य को चाइड वह जाता है औक्साजोल इसका थायो थायो फायो लगा दिना वह आप समझदा裡 है हम दीक शंवपर ऑप संवार ने सलफर लगा देन सलफर नल्ला बढ़ने चाहिए यह चीज भी आपको बताने यह बहुत ही इंपोर्टेंट है यह आप जाने हैं अब मैं मिटा के अब इसे बनाता हूं सबसे पहले मैं बनाता हूं यह कंपाउंड देखे मज़ा आने वाला है आपको बढ़ जा लागेगा आपको चिंता ना करें आप आपकी तयारी में मैं आपके साथ हूं आप बेफिकर बिल्कुल रहे हैं यह मैंने बना दिया सबसे पहले कंपाउंड इसका नाम है पाईरी ना पी वाई आराई पाईरी इसका नाम हो जाता है तो इसलिए मैं आपको नाम सिखा रहा हूं यह ध्यान रखेगा यहां जिना समय ना किसर बता रहा है तो आप अमने सामने लगा दिया न्याश्यन है नाश्यन लगाना है यह लगाना है तो इस तरीके से मैंने आपको यह बताया कि कैसे आप लोग इंट्रोड्यूस करेंगे कौन-कौन से हेट्रोसाइकलिक इनका नाम याद रहता है और जब नाम नहीं पता करो कि उसके क्या कर लोगे अब इनके नाम कुछ नाम और भी है जो बहुत जरूरी है जो आपको पढ़ना भी जरूरी है एक तो होता है जो कंडेंज्ड मतब मिल जाते हैं जो एक से ज्यादा रिंग रखते हों तो हम लोग अपको अपको द्यान रखना परिसान नहीं होना है यह प्रैक्टिस करोगे आ जाएंगे दो-चार दिन याद रहेंगे बाद भूल जाना सबसे पहले अब इसको हम लोग बोलते वुन या बना लिया अब इसको हम लोग बोलते हैं पूरिण आता है पेपर में इसको विर्डा लुणा है और हिसे पहले पूरा इस तरीके से अब यह लगा थेक्षाइब पहरा पर अब आप यहां लगा दीजिए यह बन गया आपका आइसो कुईनोलीन इतने कंपाउंड अगर आप याद रखेंगे तो आइसो कुईनोलीन तो पक्का अबादा करता हूं आपसे कि जो आपका एक्जाम है उसमें कोश्चन फसना ही फसना 100% फसेगा तो यह मैंने आपको बताया आज इंट्रोडक्शन पूरा कि हेट्रोसाइकलिक कंपाउंड क्या होते हैं इसकोश्चन का जवाब आपको इस वीडियो मिला होगा what are the heterocyclic compounds यानि कि आपको classification में मदद मिली होगी तो please इसको देखे, लिखे, practice कर लीजे अब मैं आपको बताऊँगा, next वीडियो में आपको बताऊँगा कि IUPAC name क्या होता है, तब तक इस वीडियो को देखे, practice करिए और अपने दोस्तों को जरूर इस वीडियो को share कर दीजेगा और अगर आप नए हो तो please इसको subscribe भीग कर दीजेगा मैं चाहता हूँ कि आपका selection PGT में जरूर हो मेरी इस वीडियो की मदद से हो, इन supportive material के बज़े से हो ये मेरा लिए बहुत बड़ी अच्छी बात होगी, मेरे लिए बहुत बड़ा achievement होगा और आपके लिए तो life का achievement होगा, तो इसलिए दोस्तों मेरे चैनल पर बने रही है और अब मैं आपको next वीडियो के साथ हाजिर होगा, जिसमें बताऊँगा कि और UPC nomenclature of hydrocyclic compounds है, थैंक यू, बाए बाए, गुद देग